नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय माता की। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे उत्पन्ना एकादशी के बारे में। तो देखिए, उत्पन्ना एकादशी मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी तिथि होती है उसको उत्पन्ना एकादशी के नाम से जानते हैं। इसको हम उत्पत्ति एकादशी, प्रकट एकादशी या फिर बैतरणी एकादशी के नाम से भी जानते हैं। आज ही के दिन एकादशी माता का प्राकट्य हुआ था, वो प्रकट हुई थी, इसलिए इसको उत्पन्ना एकादशी के नाम से हम जानते हैं। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि उत्पन्ना एकादशी कब है, किस डेट को पड़ेगी और इसकी शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और इसको, इसका पारण तिथि क्या रहेगी, इस सब के बारे में हम आज के वीडियो में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं नियमों के बारे में। तो एकादशी का नियम, जैसे कि सभी व्रतधारी को पता होगा कि इसके नियमों का पालन दशमी तिथि से किया जाता है। दशमी तिथि के में ही सूर्यास्त के पहले पहले आपको भोजन कर लेना है। सूर्यास्त के बाद आपको अन्न और नमक और तामसिक चीजों का सेवन नहीं करना है, पृथ्वी पर शयन करना है। जैसा कि सब जानते हैं कि एकादशी का व्रत तीन दिन चलने वाला होता है, दशमी से लेकर द्वादशी तक। लेकिन इस बार एक संशय बना हुआ है कि एकादशी किस डेट को है, आठ तारीख को होगी या नौ तारीख को, क्योंकि एकादशी तिथि इस समय, इस बार आठ दिसंबर को पूरे दिन रहने वाली है और नौ दिसंबर को थोड़े समय के लिए। तो बस यही कंफ्यूजन यहाँ पे बना हुआ है और वो कंफ्यूजन मैं अपने जितने भी मुझे ज्ञान है, अनुभव है, उसके हिसाब से मैं आपका दूर करने की कोशिश करूंगी। तो देखिए, उत्पन्ना एकादशी बहुत से लोग आठ तारीख को भी करेंगे और नौ को भी करेंगे, क्योंकि आठ को पूरे दिन रहने वाली है और नौ के थोड़े दिन रहने वाली, थोड़े समय के लिए रहने वाली है। तो उदया तिथि के अनुसार अगर माना जाए तो नौ तारीख को ही व्रत रहेगा, लेकिन आठ तारीख को पूरे दिन रहेगी तो बहुत से भक्तगण आठ को भी रहेंगे। लेकिन आठ को दशमी युक्त होने के कारण, जो कि एकादशी को दोष युक्त माना जा, जाता है, दशमी युक्त एकादशी को, और द्वादशी युक्त एकादशी को शुद्ध और शुभ माना जाता है। तो अगर मैं अपनी बात कहूं तो एकादशी तिथि हमें नौ तारीख को ही मानना चाहिए, व्रत भी नौ को ही रखना चाहिए। लेकिन यदि आपके कोई गुरुजी हैं या आप किसी आश्रम से जुड़े हैं, आप किसी संस्था से जुड़े हैं और उधर पर एकादशी आठ को रखी जा रही तो आप आठ को भी रख से, रख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आठ तारीख को व्रत रखने से कोई पाप लगेगा। तो जैसा कि आप उचित समझें, आठ को रखना चाहें तो आठ को, दो, और अगर नौ को रखना चाहें तो नौ को, और यदि दोनों दिन रखना चाहें तो दोनों दिन भी आप रख सकते हैं व्रत, ऐसा इसमें कोई पाप या दोष नहीं लगेगा। तो चलिए अब हम जानते हैं कि एकादशी में पूजा क्या विधि क्या रहेगी। तो देखिए, पूजा विधि हमेशा की तरह रहेगी। इसमें भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, ग्यारस माता की पूजा की जाती है, पीले वस्त्र, पीले फूल, पीले वस्त्र और जैसा कि सुबह स्नान करें आप, सुबह स्नान करके पीले वस्त्र धारण करें, भगवान को पीले चंदन अर्पण अर्पण करें, पीला फूल अर्पण करें, पीला भोग, पीले फल और जो भी आपको सामर्थ्य हो उस हिसाब से आप पूजा करें, कथा सुनें और बाद में फिर आरती करें। शाम को तुलसी जी में दीपक लगाएं। दीपक लगाने के बाद में आरती करें और उसके बाद आप अगले दिन व्रत पारण करें। देखिए, इसमें एक चीज मैं आपको और बता दूं कि तुलसी पत्र चूंकि दो दिन एकादशी रहने वाली है तो आप सात तारीख को ही तुलसी पत्र तोड़ के रख लें, क्योंकि तुलसी पत्र एकादशी को नहीं तोड़ा जाता है, तो आप उसके पहले तोड़ के रख लें, क्योंकि तुलसी पत्र आप एक हफ्ते तक तोड़ के रख सकते हैं, वो उसमें कोई बासीपन नहीं होता है। आप धोकर और दोबारा उसको भगवान के भोग में इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, एकादशी वाले दिन तुलसी पत्र के अलावा हो सके तो आप किसी भी पेड़ पौधे को आप ना छुएं और ना तोड़ें, इससे दोष लगता है, पाप लगता है। और जितना हो सके ऐसे कामों से बचें जिसमें कीड़े मकोड़े या जीव हत्या का संशय हो या फिर जीव हत्या का अंदेशा हो, तो इन चीजों से दूर रहें। झूठ, पाप, कपट, चुगली, इन सब चीजों से भी आप एकादशी वाले दिन दूर रहें। तो आइए अब जानते हैं कि एकादशी तिथि कब शुरू होगी, कब खत्म होगी, पारण का समय क्या रहेगा, हरिवासर का समय क्या रहेगा। तो एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा 8 दिसंबर की सुबह पाँच बजकर छह मिनट पर और समाप्ति होगी 9 दिसंबर की सुबह छह बजकर इकतीस मिनट पर। वैष्णव उत्पन्ना एकादशी का व्रत रखा जाएगा 9 दिसंबर 2023 यानी कि दिन शनिवार को। तो वैष्णव जन शनिवार को 9 दिसंबर को व्रत रखेंगे। अब जो लोग 8 दिसंबर को व्रत कर रहे हैं तो पारण का शुभ मुहूर्त उनके लिए रहेगा 9 दिसंबर दोपहर एक बजकर सोलह मिनट से और तीन बजकर बीस मिनट पर। तो देखिए, जितना व्रत महत्वपूर्ण होता है पारण भी उतना ही महत्वपूर्ण होता है। सही मुहूर्त पर हमेशा पारण करना चाहिए। और जो लोग 9 दिसंबर को व्रत रख रहे हैं वो वो अपने व्रत का पारण करेंगे 10 दिसंबर को सुबह सात बजकर तीन मिनट से और सात बजकर तेरह मिनट तक। मतलब बहुत ही कम समय रहेगा पारण के लिए, केवल 10 मिनट का समय रहेगा। इस बीच आप अपना व्रत अवश्य खोल लें। तो ये रही एकादशी व्रत से संबंधित जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर नहीं भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को डिसलाइक भी जरूर कर देना, ताकि मुझे पता चले कि आपकी वीडियो अच्छी नहीं लगी। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता की।